Hello, learn free export import video series में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आपको बताऊंगा what is certificate of origin in export import business. आप Export करना चाहते हो तो Certificate of Origin के बारे में जानना आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Certificate of Origin का नॉलेज आपको Export बढ़ाने में पूरा हेल्प करेगा, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। और Export import के लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए आप मेरे Telegram Channel को ज्वाइन कीजिए, आपको लेटेस्ट Export import के न्यूज डायरेक्ट मिलते रहेंगे। और मेरा Telegram का लिंक जो है यहाँ पे नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। What is certificate of origin? तो Certificate of Origin एक सर्टिफिकेट है जो भी एक्सपोर्टिंग कंट्री की जो भी गवर्नमेंट की बॉडीज होती है, डिफरेंट डिफरेंट बॉडी इसको इश्यू कर सकती है। जैसे कि इंडिया में चैम्बर ऑफ कॉमर्स इश्यू करती है, ईपीसी इश्यू करती है, डिफरेंट डिफरेंट बॉडी जो गवर्नमेंट ने ऑथराइज किया है वो बॉडीज इश्यू कर सकती है। जनरली जो है चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है Certificate of Origin issue करती है। और अभी इंडिया में C O O dot D G F T dot G O V dot in करके ऑनलाइन प्लेटफॉर्म भी बन गया, तो फ्यूचर में हमको ऑनलाइन भी ये प्लेटफॉर्म का यूज करके सर्टिफिकेट मिलेगा। Certificate of Origin मतलब ऐसा सर्टिफिकेट हो जो साबित करता है कि गुड्स एक कंट्री में बना हुआ है। मतलब क्या हुआ कि Certificate of Origin जो है एक्सपोर्टिंग जो कंट्री है उसकी गवर्नमेंट की जो भी बॉडी है लाइक चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है इश्यू करती है, और ये सर्टिफिकेट साबित करता है कि ये जो गुड्स है इंडिया में बना हुआ है, अमेरिका में बना हुआ है। समझो कोई बंदा अमेरिका से Export कर रहा है तो वहां का Certificate of Origin उसे मिलेगा कि ये जो गुड्स है वो अमेरिका में बना हुआ है। हम लोग इंडिया से Export करते हैं तो हमारी चैम्बर ऑफ कॉमर्स रिस्पेक्टिव कोई भी chamber of commerce certificate of origin देगी, इस सर्टिफिकेट से साबित होता है कि एक गुड्स जो है इंडिया में बना हुआ है। तो Certificate of Origin जो है वो गुड्स एक कंट्री में बना हुआ है उसका प्रूफ है। Certificate of Origin एक ऐसा भी प्रूफ है कि कोई भी कंट्री से गुड्स लीगल Export हुआ, समझो इंडिया से Export हुआ, अमेरिका में import हुआ। जब अमेरिकन बायर और American custom certificate of origin receive करते हैं तो उसको यह भी पता लगेगा कि ये जो गुड्स है इंडिया से लीगली Export हुआ हुआ है, क्योंकि Certificate of Origin है तो वो चैम्बर ऑफ कॉमर्स इश्यू करती है और तभी करती है जब लीगली Export होता है। जनरली Certificate of Origin जो है चैम्बर ऑफ कॉमर्स इश्यू करता है। अब बात करें importance of certificate of origin की, कि जब दो कंट्री के बीच का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स होता है, प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट्स होता है या कोई एग्रीमेंट्स होता है, तो इसमें Certificate of Origin बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बायर को import ड्यूटी कम लगता है और कस्टम को भी प्रोसेस सरल हो जाता है और कस्टम क्लियरेंस जो है इंपोर्टेड गुड्स का कस्टम क्लियरेंस इजी होता है। Certificate of Origin से पता चलता है कि कौन सी कंट्री से जो है गुड्स आया हुआ है। और जो है कि Certificate of Origin से सामने वाले कस्टम को पता लगेगा कि ये इंपोर्टेड गुड्स है, इसके ऊपर कितना import ड्यूटी लगेगा, कि ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट है, ओरिजिन कंट्री के हिसाब से इंपोर्टेड गुड्स पे कितना import ड्यूटी लगेगा, वो Certificate of Origin से तय होता है। अब बात करेंगे benefit of certificate of origin. तो सबसे पहला जो बेनिफिट है वो कस्टम में है कि कस्टम को पता लग जाता है कि गुड्स कहां से आया है, तो उसका कस्टम प्रोसीजर इजी हो जाता है। देखिए मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊं, इंडिया का एग्जांपल देके कि कोई बंदा इंडिया में import करता है अब ये गुड्स चाइना से आ रहा है या पाकिस्तान से आ रहा है इंडिया में, सपोज पाकिस्तान से आ रहा है तो इंपोर्टेड गुड्स का पूरा चेकिंग किया जाएगा कस्टम में कि कोई गुड्स चाइना से पाकिस्तान से तो पूरा चेकिंग होगा। जब कोई गुड्स अमेरिका से है और अमेरिका का Certificate of Origin है तो उसका चेकिंग इतना नहीं होगा। समझ में आ रहा है? अमेरिका और यूरोप से कोई भी गुड्स इंडिया में आएगा तो उतना चेकिंग नहीं होगा जितना पाकिस्तान और चाइना से इंडिया में गुड्स आएगा। तो Certificate of Origin का बेनिफिट है इंपोर्टर को कि उसको स्मूथली कस्टम क्लियरेंस मिल जाता है। Next benefit certificate of origin का और मेन बेनिफिट है वो है इंपोर्टर को कि import ड्यूटी कम भरनी पड़ती है। मैं आपको एग्जांपल के साथ समझाता हूं। देखिए, कोई बंदा श्रीलंका के अंदर गारमेंट्स import करना चाहता है, अब वो चाइना से भी import कर सकता है, वो इंडिया से भी import कर, कर सकता है। और श्रीलंका में गारमेंट के ऊपर import ड्यूटी है थर्टी परसेंट, मतलब गारमेंट import होगा श्रीलंका के अंदर थर्टी परसेंट import ड्यूटी लगेगा। अब श्रीलंकन इंपोर्टर जो है इंडिया से import करेगा और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में प्रोडक्ट कवर होती है। देखिए सारी प्रोडक्ट कवर नहीं होती है, वो कंट्री के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होना चाहिए और ये प्रोडक्ट भी कवर होनी चाहिए। सपोज एक प्रोडक्ट कवर होती है गारमेंट श्रीलंका के साथ, तो अगर श्रीलंकन इंपोर्टर इंडिया से import करेगा तो उसको टेन परसेंट ड्यूटी लगेगा या ड्यूटी नहीं लगेगा, वो एग्रीमेंट में लिखा होता है, या कम ड्यूटी लगेगा या ड्यूटी जीरो लगेगा। बट चाइना से import करेगा तो उसको थर्टी परसेंट import ड्यूटी लगेगा। तो देखिए यहाँ पे जितना आपको Export import का नॉलेज होगा ना उतना आपका Export बढ़ेगा। तो ये देखिए कहाँ कहाँ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स है, कहाँ कहाँ प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट इंडिया का दूसरी कंट्री के साथ है। तो आप बायर को कन्विंस कर सकते हो कि भाई तू वहां से मंगाएगा तेरे को इतना ड्यूटी लगेगा, तू इंडिया से लेगा तो इंडिया से लेगा इतना कम ड्यूटी लगेगा या ड्यूटी नहीं लगेगा, तो इंडिया का Export बढ़ेगा। तो हमारी जो गवर्नमेंट है बहुत सारी कंट्री के साथ ट्राई कर रही है free trade agreements, preferential trade agreements, bilateral trade agreements बोलते हैं। कोई भी एग्रीमेंट हो अच्छी अच्छी कंट्री के साथ गवर्नमेंट एग्रीमेंट करना चाहती है, जैसे कि यूरोप के साथ हो गया, यूके के साथ हो गया, यूएस के साथ हो गया, गल्फ कंट्रीज हो गया। तो गवर्नमेंट जो है हर कंट्री के कॉन्टेक्ट में, देखो ये कोई ईजी बात नहीं इतना गवर्नमेंट के लिए भी, पर जितना होगा उतनी अच्छी बात है। तो Certificate of Origin से इंपोर्टर को import ड्यूटी कम भरनी पड़ेगी और कस्टम को भी पता चलेगा कि टेरिफ के हिसाब से कितना ड्यूटी लगाना है। थर्टी परसेंट है तो यहाँ से आया है, Certificate of Origin भी है तो यहाँ पे टेन परसेंट import ड्यूटी लगेगा या जीरो लगेगा। तो कस्टम में भी स्मूथ प्रोसेस होगा और इंपोर्टर को भी बेनिफिट है। यहाँ पे मेनली मैं बात करूँ तो दो टाइप के Certificate of Origin आते हैं, preferential certificate of origin and non preferential certificate of origin. मतलब क्या हुआ कि प्रेफरेंशियल Certificate of Origin निकलता है, इसका मतलब ये है कि सामने वाली कंट्री के साथ इंडिया का प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है या कोई भी टाइप का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है और बायर को बेनिफिट मिलेगा। दूसरा है non preferential certificate of origin. तो ये क्या होता है कि सामने वाली कंट्री के साथ कोई एग्रीमेंट्स वगैरह नहीं है तब ये इशू किया जाता है, और जब एग्रीमेंट वगैरह है तो preferential certificate of origin issue किया जाता है। कोई एग्रीमेंट नहीं है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट या प्रोफेशनल ट्रेड एग्रीमेंट नहीं है, तब non preferential certificate of origin issue किया जाता है। ये साबित करता है कि गुड्स जो है इंडिया में ओरिजिन हुआ है, इंडिया में मैन्युफैक्चर हुआ है, वो साबित करता है। नॉन प्रेफरेंशियल सर्टिफिकेट ओनली साबित करता है, उसमें कोई बेनिफिट नहीं मिलता इतने, समझ में आ रहा है, बेनिफिट नहीं मिलते, बट कभी बाहर मांगता है कि हमें Certificate of Origin चाहिए, अब उसका हमारे कंट्री के साथ कोई एग्रीमेंट नहीं है तो हम नॉन प्रेफरेंशियल सर्टिफिकेट निकाल के उसको प्रूफ दे सकते हैं कि गुड्स इंडिया में ही बना है। तो ये नॉन प्रेफरेंशियल सर्टिफिकेट जो है ये प्रूव करता है कि गुड्स इंडिया में बना हुआ है। तो जब कोई फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स है तो आपको प्रेफरेंशियल Certificate of Origin लेना है, कोई एग्रीमेंट्स वगैरह नहीं है तो normal non preferential certificate of origin आप ले सकते हो। अब हम बात करेंगे how to get certificate of origin. आप Export करना चाहते हो और आपको प्रेफरेंशियल या नॉन प्रेफरेंशियल सर्टिफिकेट निकालना है तो कैसे निकालना है, तो मैं आपको बता दूं कि आप चैम्बर ऑफ कॉमर्स, आपकी respective near by chamber of commerce से Certificate of Origin ले सकते हो। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है वहां से भी ले सकते हो, C O O dot D G F T dot G O V dot in, वहां से भी आप ले सकते हो। वहां पे पूरा गाइडलाइन भी दिया गया है और वहां पे हेल्प डेस्क नंबर भी दिया गया है गवर्नमेंट का कि आपको कोई क्वेरी है तो आप वहां पे कॉल भी कर सकते हो। और मैन्युअली आपको निकालना है, नॉर्मली आपको निकालना है तो आपका जो near by chamber of commerce है वहां पे जाके आप Certificate of Origin निकाल सकते हैं। तो Certificate of Origin के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, तो जनरली जो है इनवॉइस का कॉपी चाहिए, पैकिंग लिस्ट का कॉपी चाहिए, बिल ऑफ लेडिंग का कॉपी चाहिए और शिपिंग बिल का कॉपी भी आप साथ में जोड़ सकते हो। पहली बार आप जब चैम्बर ऑफ कॉमर्स में Certificate of Origin इश्यू करवाने जाओगे तब आपसे केवाईसी मांगा जाएगा, आपका जीएसटी नंबर, आपका आईसी नंबर, जो भी उसके फॉर्म वगैरह आपसे भरवाई जाएगी और उसका जनरली फी लाइक सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, पाँच सौ रहता है, depend on chamber of commerce रहता है, इतना ही फी रहता है, ज़्यादा फी नहीं रहता। और Certificate of Origin जो है वो सी एच ए पी निकाल के देते हैं, तो टेंशन लेने की बात नहीं है। और आपको इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दूं, Certificate of Origin कंपलसरी नहीं है, बायर मांगता है तो हमें निकाल के उसको देना पड़ता है। जब आप परफॉर्मा इनवॉइस साइन इन स्टैम्प करो या बायर से कॉन्ट्रैक्ट करो तो बायर को पूछ लेना Certificate of Origin चाहिए या आप मेंशन कर सकते हो तो आप निकाल के दे दीजिएगा, कंपलसरी नहीं है। तो Certificate of Origin जो है निकालना बहुत ईजी है और एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। आप नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक के ऊपर चाहते हो यहाँ पे नीचे कमेंट कीजिए और Export Import के लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए मेरा Telegram Channel को ज्वाइन कीजिए, जो लिंक मैंने यहाँ पे नीचे आपको दिया है। और आप प्रैक्टिकली Export Import सीखना चाहते हो तो एवरीथिंग अबाउट Export Import मेरा ट्रेनिंग ज्वाइन कीजिए। Call now, let's go global together. Thank you.